गूड मॉर्निंग एवरिवन सब कैसे हैं विल्कम बैक तो मैं चैनल आज का ब्लॉग पूरत मेरे हजबन ने वाशिंग्टन डी सी में गया है वूर्णियों ने मेरे से शेयर किया है है एज झालों शली सी एज गया लागे में धिजेररर और ऊत्य रासिपन मिल्भ मॉर्फ एज लोगeken exit एंड होती है टू आवर्स की फ्लाइट थी और अब होटल में पहुच गया है और जो रूम मिला था वो रूम शेयर कर रहा है अंटिक होटल थी और रूम का फरनिचर भी सब अंटिक है अंटिक है अंटिक है दोडिन कि अपनी ने चिपक प्रुण ने पर से अपना करूण आंग झाल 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 कि लाँ रोल्ड़र गया है जाल प्रुण धुरी झाल लेकिन मुझे वाशिंग्टन one of my best favorite place है और अभी मेरे हजबन ने गया था job के purpose में स्रिफ दो दिन के लिए और मैं उसको request की थी धोरा सा video बना कर लाने के लिए ये Washington Monument है बहुती popular और famous Monument और ये Monument के just opposite side पे Lincoln Memorial ये famous Washington Monument जब बनी थी तब World का सबसे tallest Monument थी और इस इस दर पर जाने के लिए आप टिकेट पाय कर सकते हैं लेकिन 30 days पहले पूक हो जाती है इतना high demand और ये है second world world memorial प्लेस जहां पर जिन्होंने अपना अपना बलिदान दिया था दूसरे Allied Country के लिए उन लोगों के लिए एक Monument बना हुआ है उसके बाद देखे ये जो लंबा एक पॉंड है और लेक ने पॉंड होगा और सामने में ये जो है ये है लिंकन मेमोरियल बहुती सुन्दर से बना हुआ है ये इसमें बहुत सारे डक्स है सब कोई बोलते है इधर पर आने से डक्स लोगों को जरूर हलो बोल के जाओ लेकिन कुछ खाना देना बिलकुल मना है इधर पर किसी ने इनलों को खाना दे नहीं सकता है जैसा इन ब्रेड या सैड़ूच आप लोग खाते है आप बिलकुल दे नहीं सकते हो चाऱ तरफ लिखा हुआ है बड़ फीट करना बिलकुल मना है और ये वाशिंग्टन मॉनुमेंट से लिंकर मेमोरियल में आने के लिए करे 15 to 20 मिनेट्स लॉंग वाक है इधर पर दोनों साइड पर चेरी ट्री लगा हुआ है 1912 में टोक्यो मेर वाशिंग्टन टीसी को वो चेरी ट्री गिप्ट में दिया था और उसलिए इधर पर एंड अप मार्च फरस्ट रिक अप एपर चेरी ब्लॉसम होती है बहुत ही खुबसूरत सा है पुरा वर्ल्ड से लोग टुरिस्ट देखने आते हैं मेरे को भी बहुत शौक है एक बार जाओ लेकिन हर साल कुछ न कुछ हो जाती है इस बार मुझे जाने का बहुत दिल था लेकिन जा नहीं सकी और अब आ गया है लिंकन मेमोरियल में लंबा सा बहुत सुन्दर मार्बल स्टैचू बना हुआ है और यह फेमस वाइट हाउस और वाइट हाउस के चारों तरफ पूरा बहुत सारे पार्क मैं जो बोली हूँ पार्क है और इधर पर देखे बहुत सारे चारों तरफ बेंच पील रखा हुआ है लोगों ने आकर इधर पर अराम कर सकते हैं बहुत ही सुन्दर घना एरिया है जिस दिन मेरे हजमने गया था उस दिन तो सकाई देखकर ही लग रहा है क्लावडी था वाशिंग्टन में एक इंटरेस्टिंग थिंग है आप जब समर पर आते हैं घुमने के लिए पूरा सकाई आल नाइट हो जैसा रात के समय पर सकाई डर्क हो जाती है लेकिन वाशिंग्टन में रात में भी सकाई थोड़ा लाइट पिंक कलर में रहता है जैसा सूरज उठने के समय में जैसा लाल कलर हो जाती है उसी तरह और यह है फेमस होटल बहुत ही खुबसूरस सा यह बहुत सुन्दर है और यह पॉपुलर भी है बहुत एक्पेंसिव और एकदम वाशिंग्टन यह वाइट हाउस के लाइन में ही है जैसा सुन्दर के लाइन में ही खुबसूरस साथ और यह बहुत है और यह बहुत है और यह बहुत है और यह बहुत है और यह बिल्दिंग है इसमें पूरा है यूएसा का एकड़ानमी में कहां पर कैसा स्पेंट करना है क्या करना है यह सब है इधर पर होती है और एक बात है जो भी प्रिंटिंग डॉलर्स प्रिंट होती है यही बिल्दिंग है वाइट हॉस बिल्दिंग बहुत ही सेकुरिटेड प्लेस है चारों तरफ सेकुरिटी गार्ड घुमते रहता है और उपर में भी दो तीन हेलिकाप्टर्स घुमते रहता है और बिल्डिंग्स के उपर में ओपेन एरिया में स्नाइपर्स भी दिखने को मिलती है और इसके अंदर में देखें बहुत सारे वाइट कलर की टेंट लगी हुई है जरूर कुछ पार्टी हुआ होगा वाइट हाउस के सामने में जितना इतने सारे बड़े बड़े फ्रिल्ड्स है उदर पे पार्टी इस तरह से देते हैं और इदर पे जो ग्रीन बूट्स दीख रही है ये निउस निउस रिपोर्टर्स इदर पे रहते हैं और डे निउस कावर करने के लिए उन लोग के लिए ये जगह है ख उन लोग के लिए तरह से के लिए झाल प्रोश भंवे लिए हु CD लिस विस अगरी देल का सुजू